नमस्कार जहिंद आई सिंदी चैनल से मैं हूँ प्रदीब डेली करंडे फैच की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दुस्तों इसका पीडियाफ डाउनलूड करने के लिए आप टेलिग्राम ग्रूप को जॉइन कर ले जिसका लिंक की वीडियो के डिप् इप्तिखार हैं यह कहां के निमाशी हैं बिहार के हैं और बिहार में भी कहां के तो यहां पर देख सकते हैं बिनिपुनगर परिशत छेत्र के वर्ड सेवन के यह निवासी हैं काम क्या है इनका तो यह सौफ्टवेर डेवलपर है और इनको अमेर्की कंपनी लुनार सुसा करने होदा क्यांट बहने हैं में यहां पर क्रवक्त कर करने नहीं देर्ट सकतπα्व करन पार में करने यहां पर देशन हएं कि सुसान के बाद इ्तएक्षार है के दूसरे ऐसे बेक्ति हैं जो चांद पर जमीन के प्लाट के मालिक बन चुके हैं ठेक है चलिए next सरस्वतिप सम्मान पुर्षकार 2020 के बारे में है प्रसिद मराठी लेखक डक्टर सरण कुमार लिंबाले को उनकी पुस्तक सनातन के लिए इस बार का जो सरस्वति सम्मान है 2020 इस एवोर्ड से सम्मानित किया जाएगा ठीक है और यह जो पुस्तक है वो कब प्रकाशित हुई थी 2018 में इसका प्रकाशन किया गया था और इस पुरुषकार के तहट कितन क्या दिया जाता है तो यहां पर दिया गया 15 राख रुपए एक प्रश्चाश्थी पत्र और एक पट्टि का प्रदान किया जाती है यहां पर देखें तो इसकी सुरुवाद किसके दौरा की गई तो केके बिल्दा फाउनडेशन के दौरा ठीक है और 1991 में इस सरस्वति सम जाना चाहूंगा देखिए बिल्ड फांडेशन के द्वारा कुछ हम पिछले वीडियो में भी बात कर चुके हैं जिसे बिहारी पुरुसकार के बारे में हमने बात किया था जो बिहारी पुरुसकार है वो हिंदी और राजस्थान के राजस्थानी लिख़गों के लिए दिय आगे चलते हैं 2021-22 में भारत की आर्थिक विकास दर कितनी रहेगी 7% रहेगी यह बात UNESCO ने बोला यह UNESCO नहीं है ठीक है confusion नहीं होना चाहिए नाम थोड़ा सा मैश कर रहा है UNESCO पर फुलफोर्म क्या है देख लेते United Nations Economic and Social Commission for Asia and Pacific ठीक है जो Asia Pacific कर रिजिजन है उसे क्या बोलत सागर का और इधर अमेरिका हो गया ठीक है तो यह प्रशौंत महा सागर और प्रश्बासागर के जो चारों और देखें तिधर Asia और इधर अमेरिका है तो इस पूरे रिजन को क्या बोला जाता है Asia Pacific Pacific का वो रिजन जो Asia के इधर में है तो यह जो संगठन है उसको फुल फॉ Social Survey of Asia and Pacific 2021 इसी रिपोर्ट में बताया कि 2019 में जितना आर्थिक उत्पादन भारत में हुआ था 2021 में उससे कम होगा यह तो सौभायक सी बात है 2020 में लॉगडाउन वगईरा लगा तो हलाकि यह रिपोर्ट उतनी सही साबित नहीं होगी, इसलिए साबित सही साबित नहीं होगी, कि एकनोमी तेजी से ग्रोव कर रही है, हलाकि इस दर्मयान जब वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो कोरोना या कोविड नाइन्टीन बहुत तेजी से फिर से बढ़ने लगा, तो अब अन्य राज्यों में लॉकडाउन जिसे सिच्वेशन फिर से वापस आने लगी, तो अब इस एकनोमिक एक्टिविटीज पर क्या फर्क पड़ेगा, ये तो हमें बाद में पता चलता रहेगा धीरे-धीरे, ठीक है, तो यहाँ पर इन्होंने बताया, कि दुज़ारे किस बाइस में जो भारती ग्रोथ रेट है, वो कितनी परसेंट रहेगी, 7 परसेंट रहेगी, और साथ ही जो गैर निस्पादित रिन है, को नियंतरण में रखते हैं, कम उधारी लागत को बनाया रखना एक चुनोती होगी, देखे, यहाँ पर हमारी एकोनोमी के सामने कई सारी चुनोतियां है, कमपनियों का NPA क्या हो रहा है, बढ़ारा नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, ठीक है, क्यूं, क्योंकि लोगों ने लोन तो लिया, लेकिन उनका काम बंद हुआ, तो वो लोग लोन आदा नहीं कर पा रहे हैं, और उधार की लागत, और लोग चाहते हैं, सरकार भी चाहते हैं, कि बैंक ज्यादा से ज्यादा लोन दे लोगों को, ताकि वो पैसा खर्च करें, खर्च करेंगे, तभी तो demand पैदा होगी, demand पैदा होगी, तब क्या होगा, production होगा, क्योंकि जब demand नहीं रहेगी, तो production किस बात का होगा, ठीक है, और demand कब होगी, जब लोगों के पास, पैसा होगा, money होगी, मतलब economy में liquidity होगी, जिसको हम economics की भा आपर बताया गया है, यह जानने की कोई भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, चलिए, next, वज्र प्रहार, हिमानचल प्रदेश में किया गया, भारत और अमेरिका के बीच सैन अभ्यास का आयोजन, भारत और अमेरिका के बीच में, जो सैन अभ्यास किया गया, उसका बिल्कुल ही याद रखना है, और यह जो वज्र प्रहार अभ्यास है, यह गिरामा संसकरण था, ठीक है, और बारी-बारी से अमेरिका और भारत में आयोजन जीत किया जाता है, तो इसका मतलब जो दस्वारा होगा, वो कहा हुआ था, अमेरिका में हुआ था, और गिरामा भारत में हुआ ठीक है चले देखे इससे क्या होता है दो सेनाओं के बीच में जब सेन भ्यास होता है इससे दोनों एक दूसरे की मजबूती को सीखते हैं टैक्टिक्स अलग-अलग होती है हर सेना की तो दोनों एक दूसरे से परशित होते हैं उनके रणलीती से परशित होते हैं एक दूसरे के हाथियारों के इस्तेमाल करना सीखते हैं ठीक है साथ ही दोनों देसों के बीच में हर मुद्धे पर हर चीजों में अंतराश्टी संबंदों में हमें यहां पर मजबूति देखने को मिलती है मतलब हर छेत्र में आप इसको लिंक कर सकते हैं ठीक चली कांगो कोंगो के राश्रपती डेनी शसव नगेसो को 88% ऊट के साथ फिर से चुना गया कौन देखें करए यह कोंगो के राश्रपती क Options यही वसियाद कर लिजै द Every 600 फिर से जीता गया को पर पर Ohio केML किसा जीत हुआ था ठीक है स्वेज कैनाल में स्वेज नहर में और यहां पर थोड़ा से नीचे आएंगे तो मैप यहां पर मैंने डाल दिया क्योंकि कांगो का रिंपर्दानमंत्री कौन है यह जानना उतना इंपोर्टिन नहीं है जितना कि इसका मैप जानना है देखिए ध्याण से यह जीरो डिगरी आपको पता है कि कहां कहां से हो करके जाती है यह तो जानना बहुत जरूरी यह जो डॉटड़ लाइन देख रहे हैं अगर के यही है वो Republican Congo एक Republican Congo है और उसके बगल में ही देखेंगे इस Republican Congo कि राजधानी है Brazeville कहां पर है? Brazeville और उसके बगल में एक है Democratic Republic of Congo एक है Democratic Republic of Congo या इसे ही सौर्ट में हम जाएरे भी बोलते हैं और इसकी राजधानी है किन सासा कहां पर है किंसासा तो इन दोनों कॉंगो में तो कोई confusion नहीं है ठीक है ये clear होना चाहिए एक है Republic of Congo जिसके राजधानी अब राजा भी ले दूसरा है Democratic Republic of Congo इसके हुम जारे भी बोलते हैं और यही से एक जारे नदी भी है या Congo या जारे नदी ठीक है जो विश्वत रेखा को दो बार काटती है ध्यान से देखिए यही वो नदी है जो विश्वत रेखा को दो बार काटती है उस नदी का नाम क्या है कांगो और इसी देश के नाम पर या इस नदी के नाम पर इस देश के नाम पर इस नदी के नाम ठीक है तो यहाँ पर देखें ध्यान से तो यह clear होना चाहिए पूरी तरीके से और इसके बगल में देखोगे आप तो यहाँ पर मिलेगा आपको इधर होगे गैबन फिर कांगो फिर जायरे जायरे को ही हम Democratic Republic आप कांगो बोलते हैं और उसके बाद Zero Degree इंटर करती है युगांडा में युगांडा की राज़नी कमपाला और उसके बाद Kenya और उसके बाद Narobi clear तो यह हो गया Zero Degree यह मैं आपको जानना बहुत जरूरी था और देखें यहीं है Victoria जील Victoria जील से होकर के Zero Degree गुजरती है ठीक है और Victoria जो जील है वो किन से किन से बाउंडरी बनाती है तो वो बनाती है नीचे है बुरूंडी उपर है युगांडा इधर है किन्या ठीक है तीन देश ऐसे हैं जिनसे Victoria लैक बाउंडरी बनाती है चली यह मैप के लिए रो गया आग दर्भंग गाजिले से ठीक है सरस्वती सम्मान पुरुषकार 2020 डाक्टर सरल कुमार लिंबाले को किस भासा के लिए दिया गया तो उनकी पुछतक है सनातन ठीक है सनातन एक बार फिर से देख लिए आप ताकि पूरी तरीके से दिमाग में बैठ जाए देखिए उनकी पु चलिए आगे चलते हैं यूनिस कैप के अनुसार 2021-22 में भारत के आर्थिक विकास दर कितनी अनुमानी थे तो यहां पर कितना इसने अनुमान लगाया है साथ परसेंट नेक्ट वेस्चन भारत और अमेरिकर की बीस से ने भ्या स्वरज प्रहार का आयोजन कहां किया गया उ इंबंबे नाइजेरिया कांगो जीबुती देखे केवल कांगो लिख देने से वह मतलब की हो सकता है कंफ्यूजन हो जाए लेकिन मैंने मैप दिखाया आपको तो वह क्लियर होगा ठीक है तो दोस्तों यह राज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और प्लीज वीड कि पस्माइ लिंग कि पस्माइ लिंग